तेरे चरणों में आकर, तेरे चरणों में आकर मेरे गुरुजी मेरा सुख का दरवाज़ा खुला है। तेरे चरणों में आकर मेरे गुरुजी मेरे सुख का दरवाज़ा खुला है। ज़मीं पे होंगे बड़े बड़े डॉक्टर, मेरे हर दर्द की बस तू दवा है। जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी। संगत जी मेरे साथ ज़रूर बोलें, जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी। संगत जी आज का सत्संग मैं आपके लिए लेकर आई हूँ दीपा आंटी का सत्संग, जो कि है दिल्ली से। उन्होंने अपने सत्संग में बताया है संगत जी कि जब गुरुजी ने अपने को किसी संगत से जोड़ना होता है तो आप चाहो ना चाहो वो अपनी ब्लेसिंग्स आपको ऐसे देने लगते हैं कि बस आप ऑटोमेटिकली उनसे जुड़ जाते हो और फिर उसके बाद आपके अच्छे दिन शुरू हो जाते हैं। तो चलिए सुनते हैं उनका सत्संग। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी।
शुक्राना तेरा शुक्राना शुक्राना तेरा शुक्राना शुक्राना तेरा।
जय गुरु जी शुक्राना गुरु जी अनंतम अनंतम शुक्राना मेरे गुरु जी संगत जी, आज मैं अपना पहला सत्संग शेयर करने जा रही हूँ। अगर मुझसे सत्संग करते हुए कोई भी गलती हो जाए तो गुरु जी आप, संगत जी आप मेरे को माफ़ कर देना। तो आ, मैं अपना सत्संग शुरू करने जा रही हूँ। उससे पहले आ, मैं गुरु जी का मंत्र जाप बोलना चाहूँगी। ओम नमः शिवाय शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय गुरु जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय गुरु जी सदा सहाय। संगत जी गुरु जी से मेरा जो कनेक्शन है दो हज़ार सोलह सत्रह की बात है, जब मैंने कई बार गाड़ियों पर लिखा हुआ देखा जय गुरु जी। तो मुझे उस समय बिल्कुल कुछ नहीं पता था कि गुरुजी कौन है। सिर्फ मैं गाड़ियों में लिखा हुआ देखती थी और मैं अपने घर पे मैंने अपने अंकल को बोला कि पता नहीं ये गुरुजी कौन है कि हर गाड़ी पर जय गुरुजी लिखा होता है, जय गुरुजी लिखा होता है। आ, तो उससे पहले का मैं आपको बताना चाहूँगी गुरुजी संगत जी कि आ, मैं साईं बाबा की बहुत बड़ी भक्त हूँ। साईं बाबा को मैं बहुत मानती हूँ, बहुत मानती हूँ। साईं बाबा ने मेरा हाथ इस तरह से पकड़ा हुआ है बचपन से ही कि कभी उन्होंने मुझे गिरने नहीं दिया, कभी भी मुझे गिरने नहीं दिया साईं बाबा ने। साईं बाबा को मैं जब भी अपने दिल से कुछ भी बोला है तो साईं बाबा ने मेरी हर इच्छा पूरी करी है, हर इच्छा पूरी करी है। मेरी मनपसंद शादी करवाई, मेरे दो बच्चे ब्लेस करे, बेटा बेटी, मेरा घर परिवार बहुत अच्छा है, मुझे कोई भी चीज़ की किसी से कोई शिकायत नहीं है। मेरा ईश्वर, मेरा परमात्मा, मेरे साईं बाबा, मेरे गुरुजी ने मेरे को शुरू से संभाल रखा है। तो मुझे मतलब ये है कि मेरा हाथ जब साईं बाबा ने पकड़ा हुआ था तो मुझे ऐसा कभी कोई ज़रूरत ऐसी नहीं पड़ी कि मैं इधर उधर देखूँ। मेरे को जब भी मेरा दिल उदास होता था कहीं से भी कुछ भी, तो मैं बस साईं बाबा को याद करती थी, मंदिर में बैठ जाती थी, तो मेरे दिल को शांति होती थी और वो मेरा जो प्रॉब्लम होती थी वो सॉल्व हो जाती थी। लेकिन दो हज़ार सोलह सत्रह में जब मैंने कई बारी ऐसे गाड़ियों पर लिखा हुआ देखा तो मेरा मन किया कि यार गुरु जी भी होने चाहिए जीवन में, क्योंकि मैंने सुना था कि बिना गुरु के कोई गति नहीं होती है। तो उसके बाद मैंने जब सर्चिंग शुरू करी तो मुझे पता चला कि गुरुजी जो हैं उनका एक आश्रम है बड़ा मंदिर, वहाँ पे लोग जाते हैं और वहाँ पर भी जाके बहुत अच्छा हो जाता है। तो मैंने सोचा कि चलो मैं भी जाती हूँ वहाँ पे। तो मैं संगत जी बड़ा मंदिर गई फ़र्स्ट टाइम। तो मुझे उस दिन, मुझे तब उस टाइम पे कुछ भी नहीं पता होता था बड़े मंदिर के बारे में कि वो मंगलवार और बुधवार को बंद रहता है। तो मैं मंगलवार या बुधवार में से ही कोई दिन था, मुझे अभी याद नहीं है। तो मैं गई तो वहाँ पे बाहर दो तीन लोग बैठे थे और बड़ा मंदिर क्लोज़ था गेट उसका। तो उन्होंने मुझे बोला कि आज तो मंदिर ओपन नहीं होता, मंडे को होता है और या फिर आप थर्सडे टू संडे आइए। तो आ, मैंने वहाँ पे पूछा क्योंकि मेरे को इतनी जानकारी थी नहीं, तो मैंने उनसे पूछा कि आप कब से आ रहे हैं यहाँ पे? तो उन्होंने बताया कि हम काफ़ी टाइम से आ रहे हैं। वो आपस में लोग बात कर रहे थे कि मैं तो जब से यहाँ आने लग गया हूँ मुझे तो बहुत गुस्सा आता था पहले, लेकिन जब से आने लग गया हूँ मेरे को तो गुस्सा ही मेरा ख़त्म हो गया है। एक आंटी भी बैठी थी, वो भी अपना बता रही थी, शेयर कर रही थी एक दूसरे के साथ कि हमारा भी अच्छा हो गया है। फिर हम लोग चले गए। फिर उसके बाद एक बार सौभाग्य से मुझे फिर मौका मिला, मैं जॉब करती थी कहीं पे, तो वहाँ पे हम लोग पूरे स्टाफ ने प्लान किया कि चलो बड़ा मंदिर चलते हैं। हमारे बॉस थे, उन्होंने भी बोला कि ठीक है मैं भी जाऊँगा तो तुम सब भी जाओ। तो हम लोग फिर एक बार गए बड़े मंदिर। तो इस तरह मैं तीन बार करीब बड़े मंदिर होके आई। ये बात है दो हज़ार सत्रह से लेकर और अठारह उन्नीस के बीच की, कोरोना से पहले की।
उसके बाद जब मैं बड़ा मंदिर तीन बार होके आ गई थी तो एक बारी मैं मॉडल टाउन में रहती थी, मैं दिल्ली में रहती हूँ मॉडल टाउन में। तो वहाँ पे एक फ़ोटोग्राफ़र थे, मैं उनके पास गई, कुछ फ़ोटो बनवानी थी मुझे। तो वहाँ पे मैंने गुरुजी का स्वरूप लगा हुआ देखा। उस समय मुझे ये भी नहीं पता होता था कि गुरुजी के जो स्वरूप है उसको स्वरूप बोलते हैं, हम लोग फ़ोटो ही बोलते थे। तो मैंने जब वहाँ पे गुरुजी का स्वरूप लगा हुआ देखा तो मैंने उन भैया को पूछा, भैया ये आप आप गुरुजी को मानते हो क्या? तो उन्होंने बोला कि हाँ जी, मैं तो बहुत मानता हूँ, मैं तो हर मंडे बड़े मंदिर जाता हूँ, सेवा ले रखी है मैंने वहाँ पे। तो इस तरह से गुरुजी के साथ मेरी उनके साथ बात हुई, थोड़ा बहुत उन्होंने मुझे बताया भी और उन्होंने मुझे पाँच स्वरूप ब्लेसिंग दी गुरुजी की, छोटी बड़ी उससे बड़ी, बहुत सुंदर सुंदर स्वरूप उन्होंने मुझे गुरुजी के दिए। मैं बहुत खुश हो गई, बहुत खुश हो गई। मैंने कहा मेरे पास तो एक भी नहीं था स्वरूप, उन्होंने मुझे इतने सारे स्वरूप दिए। मैंने हर जगह अपने घर पे लगाए, हर जगह लगा दिए। मुझे पता नहीं था कि इन स्वरूप को किस तरह से लगाया जाता है, क्योंकि मेरे को कोई भी ऐसा अंदेशा था ही नहीं। मेरा मन जहाँ भी किया मैंने उन स्वरूप को लगाया। उसके बाद मेरे घर में स्वरूप तो लगे ही थे, हम लोग जय गुरु जी भी बोलते थे, शुक्राना भी करते थे, बट इसके अलावा मुझे गुरु जी की कोई भी चीज़ों को लेके कुछ नहीं पता था। ना ही मुझे ये पता था कि कोई सत्संग होते हैं, इन सत्संगों को सुनना चाहिए या सत्संग करने चाहिए, या गुरु जी को हम घर में कैसे किस तरह से रखते हैं, क्या करते हैं, गुरु जी किस तरह से हमसे कनेक्शन बनाते हैं, हम मतलब मुझे कुछ भी नहीं पता था। बस मैंने स्वरूप मुझे मिले, मैंने अपने घर पे लगा लिए, डेट्स इट. और मैं बस जय गुरु जी हम करते थे, इसके अलावा कुछ नहीं। ना मैंने कभी गुरुजी से ज़्यादा कोई हो गया, बड़े मंदिर जा ही नहीं पाई मैं। लगभग लगभग मुझे लॉकडाउन के बाद भी दो से तीन साल हो गए मैं बड़े मंदिर नहीं जा पाई। माफ़ करना मुझे गुरुजी मेरे, मैं नहीं जा पाई। आ, कुछ व्यस्तता इतनी हो गई लॉकडाउन के बाद मेरी जॉब छूट गई। आ, फिर उसके बाद मैंने ये आ, सोचा कि मैं अपना बिज़नेस करूँ, क्योंकि ईश्वर की कृपा से, गुरुजी की कृपा से, बाबा की कृपा से मेरे मेरे को कभी कोई कमी नहीं दी, कोई कमी नहीं दी। मतलब जितना मैंने मांगा नहीं होगा उससे ज़्यादा मुझे दिया है। मैं इसका हमेशा शुक्राना करूँगी अपने परमात्मा का कि उन्होंने हमेशा मेरा साथ दिया है। जबकि हमारे कोई परिवार के कोई रिश्तेदार इतने ऐसे नहीं हैं जो कि साथ हमारा देते हों, लेकिन मेरे जो परमात्मा है ना, उसने मेरा हमेशा साथ दिया है, हमेशा साथ दिया है।
फिर उसके बाद अगस्त 2023 में कुछ ऐसा हो गया कि हमें समझ ही नहीं आया कि जो हमने बिज़नेस शुरू किया था, वो एकदम से ही ख़त्म होने लगा, एकदम से ही ख़त्म होने लगा। सारी ही चीज़ें बिखरने लगी, सब कुछ बिखरने लगा। मैंने और मेरे अंकल ने मिलके बहुत मेहनत करी है अपनी पूरी ज़िंदगी में, बहुत मेहनत करी है हम लोगों ने और हमने अपनी मेहनत से हमारे तीन मकान बनाए, तीन मकान बनाए हमने संगत जी, इतनी मेहनत करी है हमने। हमने मतलब हमें देने वाला कोई नहीं था मतलब कोई अगर हम सोचें कि हमें कोई पीछे से किसी ने कोई सपोर्ट दी हो या हमारे पूर्वजों ने या हमारे किसी ने कोई हमें दिया हो, नहीं, हमें कुछ नहीं दिया। मतलब जो भी हमने प्रॉपर्टी बनाई, कोई भी चीज़, सामान, कुछ भी हमने किया है तो वो हमारे ईश्वर ने हमें दिया। ईश्वर ने हमें दिया है, गुरु जी ने दिया है, बाबा ने दिया है हमें। हमारे को, हमने तीन प्रॉपर्टी बनाई अपनी खुद की, लेकिन ऐसी परिस्थिति हो गई कि 2023 में आ, सब प्रॉपर्टियाँ जाती ही रहीं। सिर्फ एक प्रॉपर्टी मेरे पास बची है जिसमें मैं अभी रह रही हूँ बहुत मजबूरी में, क्योंकि मॉडल टाउन में मैं रहती थी पहले और मॉडल टाउन से किसी और जगह जाना बहुत ही दुखद होता है क्योंकि वो एक पॉश एरिया है। लेकिन दुर्भाग्यवश मुझे अब मेरी दो प्रॉपर्टियाँ बेचनी पड़ी और एक अब मेरे पास है अभी। इस समय आ, मुझे नहीं पता कि ऐसा क्या हुआ था, क्यों हुआ था कि ऐसा सब कुछ हमारे साथ हो रहा था। एक एक पैसे को हम लोग मोहताज हो रहे थे, एक एक पैसे को हम लोग मोहताज थे। फिर अचानक मुझे ऐसा फील हुआ कि मेरा ना गुरुजी के साथ ना दोबारा से कोई कनेक्शन बन रहा है, दोबारा से कोई कनेक्शन बन रहा है। फिर अचानक से क्या हुआ ना संगत जी, मेरे सामने गुरुजी के सत्संग आने लगे अचानक से। मुझे नहीं पता, आज तक मेरे सामने कभी गुरुजी के सत्संग नहीं आए। मेरे को भी चार से पाँच साल हो गया, हमारे फैमिली में भी कई लोग गुरुजी को मानते हैं, लेकिन कभी ना किसी ने शेयर की ये बात कि गुरुजी के कोई सत्संग होते हैं या कुछ, कभी नहीं, ना ही मैंने कभी यूट्यूब में देखा। लेकिन अचानक ही ऐसा हुआ कि मेरे सामने अचानक सत्संग पे सत्संग आने लगे गुरुजी के। तो कई बार मैंने बड़ा अनदेखा किया है, माफ़ करना मेरे गुरुजी, कई बार मैंने अनदेखा किया क्योंकि मुझे पता ही नहीं होता था ये क्या चीज़ है। फिर एक दिन क्या हुआ, मैंने एक सत्संग सुना।
फिर क्या हुआ ना सत्संग संगत जी, मैंने एक एक सत्संग सुना, फिर दो सुना, फिर तीन सुना। फिर मुझे ऐसा लगा कि यार ये तो गुरुजी को लेके सारी चीज़ें इसमें ना लोग बताते हैं कि उनके साथ क्या हुआ, कैसे हुआ, उनकी कैसे जर्नी स्टार्ट हुई गुरुजी के साथ। तो इसमें तो हमें बहुत कुछ समझ में आ रहा है गुरुजी को लेके, क्योंकि मुझे ये तो पता था गुरुजी हैं और गुरु एक होना चाहिए जीवन में, बिना गुरु के गति नहीं होती। लेकिन मुझे संगत जी बिल्कुल ये नहीं पता था कि गुरुजी एक्चुअल में कौन है, गुरुजी से कनेक्शन बनाने के बाद क्या होता है, कैसा फील होता है, मुझे कुछ भी नहीं पता था संगत जी, मुझे कुछ भी नहीं पता था। लेकिन जब मैंने सत्संग शुरू शुरू सुनने शुरू किए तो फिर मुझे उसके बाद पता चला कि गुरुजी गुरुजी नहीं है, गुरुजी तो महाशिव हैं। गुरुजी महाशिव हैं और गुरुजी भगवान का अवतार हैं और गुरुजी अपनी संगत खुद चुनते हैं, हम कोई नहीं होते अप, अपने को कि हम गुरु चुने। गुरुजी अपनी संगत खुद चुनते हैं और गुरुजी को ये भी पता होता है कि मुझे अपनी संगत से कनेक्शन कब बनाना है, कब बनाना है मुझे अपनी संगत से कनेक्शन। क्योंकि गुरुजी ना संगत जी बिल्कुल नींबू की तरह निचोड़ते हैं और ये बात बिल्कुल सच है। क्योंकि जब मेरे पास सब कुछ था, मेरे पास कोई कमी नहीं थी, तो गुरुजी ने कभी मेरे साथ कनेक्शन नहीं बनाया। गुरुजी मेरे पास हमेशा थे, गुरुजी मेरे पास हमेशा थे। पाँच साल से स्वरूप भी मेरे घर पे लगा हुआ है गुरुजी का। मैं गुरुजी से, गुरुजी का बर्थडे का केक भी काटती थी घर पे अपने सात जुलाई को, लेकिन कभी भी मैंने कनेक्शन ना बनाने की कोशिश की, ना गुरुजी ने मेरे साथ बनाने की कोशिश करी, ना आ, मुझे कुछ पता चलने दिया कि कैसे क्या होता है। लेकिन जब गुरुजी, जब संगत जी मैं आ, अपनी लाइफ के इतने डेंजर जोन में थी ना, जब मैं अपने इतना आ, मतलब बहुत मुश्किल टफ टाइम से गुज़र रही हूँ, तो उस समय गुरुजी ने ना मेरे साथ अपना कनेक्शन बनाया, मेरा हाथ पकड़ लिया। क्योंकि गुरुजी जानते हैं कि ये मेरी बच्ची है और ये कैसे इतने दुख झेलेगी। ये सच बता रही हूँ मैं संगत जी आपको, बिल्कुल सच कि इतना टफ टाइम है ना मेरे साथ इस वक्त कि मैं अगर गुरुजी नहीं होंगे ना मेरे साथ इस वक्त तो पता ही नहीं मैं क्या कर लेती। क्योंकि जब किसी के हाथ से उसकी प्रॉपर्टियाँ जा रही होती है ना, और उस जो जिसके पास कभी कोई पैसों की कमी ही ना रही हो और उसके पास एक एक रुपए को मोहताज हो रहा हो ना, तो वो वाली सिचुएशन जो होती है ना, वो वही जान पाते हैं संगत जी।
संगत जी, ये जितनी भी हिम्मत है ना, ये सब मुझे गुरुजी ने दी है कि इस मुश्किल दौर से मैं कैसे निकलूं। सब मुझे गुरुजी कर रहे हैं, मैं कुछ नहीं कर पाती, मैं कुछ नहीं कर पाती। गुरुजी ने मेरा हाथ इस तरह से पकड़ा हुआ है, इतने कस के पकड़ा हुआ है कि वो मुझे कहीं भी गिरने नहीं देंगे, मुझे पता है। गुरुजी ने मेरे साथ इतना स्ट्रॉन्ग कनेक्शन बनाया है मेरे इस टफ टाइम में कि मैं आपको बता नहीं सकती, क्योंकि अचानक मेरे सामने सारी चीज़ें आ जाना गुरुजी की, जो पाँच साल से कभी भी नहीं आई, तो इससे हम क्या ही समझ सकते हैं। इसे हम यही समझ सकते हैं कि गुरुजी अपनी संगत के साथ कनेक्शन तब बनाते हैं जब उस संगत को उनकी सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है, सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है। तो उन्होंने जब मेरे साथ इतना गहरा कनेक्शन बनाया ना संगत जी, उसके बाद उन्होंने मुझे मैसेज के ज़रिए बताया कि मेरे पर, मेरे परिवार पर किसी ने ब्लैक जादू किया हुआ है। वो ब्लैक जादू इतना ख़तरनाक है कि आपको वो राजा से रंक बना सकता है और पता नहीं क्या क्या हो सकता था। लेकिन गुरुजी ने जैसे जैसे मैसेज दिए, मैंने उनको फॉलो किया। मैं सबसे पहले जैसे ही मुझे इस बात का मैसेज गुरुजी ने दिया, मैं बड़े मंदिर गई। दो तीन बार मैं रेगुलर बेसिस पे बड़े मंदिर होके आई। उसके बाद मुझे गुरुजी ने मैसेज दिया कि इस ब्लैक जादू को हटाने के लिए तुझे डुगरी आना होगा। तो मैंने बिना किसी उसके कि इफ़ बट करे हुए, मैं इस नवंबर में जो दो तारीख को संडे था, क्योंकि पहले ही रविवार रविवार को ही डुगरी का जो मंदिर है वो ओपन होता है, तो मैं होके आई अपने पूरे फैमिली के साथ। वहाँ पे हम लोग गए, वहाँ पे इतनी भीड़ थी, इतनी भीड़ थी कि मैं आपको बता नहीं सकती संगत जी। और हम लोग दर्शन करके आए, लंगर प्रसाद लेके आए। वहाँ से मुझे एक स्वरूप भी ब्लेस हुआ और आ, मैं हम लोग सकुशल अपने घर दिल्ली आ गए। फिर उसके बाद ना <clears throat> संगत जी आ, मेरे पास गुरुजी के मैसेज ये आने लगे कि तेरा जो ब्लैक मैजिक है वो ख़त्म हो जाएगा, तू चिंता बिल्कुल मत कर और जिसने भी वो किया है ना उसका सबक भी उसको मिलेगा। फिर उसके बाद गुरुजी का मेरे को एक और मैसेज आया कि ये जो काला जादू था ना, ये ऐसा था कि तेरा फ्यूचर बिल्कुल बर्बाद हो जाता, सब कुछ ख़त्म हो जाता, लेकिन तू अब इस ब्लैक मैजिक से बिल्कुल भी मत घबराइयो मेरी बच्ची। और इस, इसने जिसने भी ये किया है ना, उसको तो मैं छोड़ूँगा नहीं, उसको तो मैं छड़ूँगा नहीं, और तू बस अपनी खुशियाँ मनाने की तैयारी कर। तो जब मैंने ऐसे मैसेजेस मेरे पास आने लगे, जब मैं डुगरी से होके आ चुकी थी, तो तब मेरे को बहुत रिलैक्स फील हुआ, बहुत अच्छा फील हुआ कि हाँ गुरुजी ने मेरे को जो मैसेज दिया था डुगरी आने का, तो उसके बाद गुरुजी के जो मैसेज आ रहे हैं वो इस तरह से आ रहे हैं, बिल्कुल पॉजिटिव कि अब कुछ नहीं है तुम्हारे ऊपर। फिर उसके बाद गुरुजी एक गुरुजी ने एक दिन मुझे, मैंने वैसे ही अपने अंकल से बोला था कि मुझे ना लिपस्टिक तुम्हारे मेरे हस्बैंड रेवलॉन में काम करते हैं, तो मैंने उनको बोला कि तुम तो कभी भी कोई कॉस्मेटिक नहीं लाते हो, ना ही कोई लिपस्टिक लाए हो। तो अचानक ही संगत जी शाम को वो एक लिपस्टिक लेके आए जो कि कंपनी ने ही गिफ्ट दे दी। अब वो कंपनी ने गिफ्ट दिया या गुरुजी ने मुझे वो ब्लेस करा गिफ्ट, मैं क्या बताऊँ आपको, मैं कितनी खुश हुई। मैंने कहा कि मैंने तो ये बात कल आपको सुबह ही बोली थी और ये तो देखो गुरुजी ने ही मेरे लिए भेजी है ये लिपस्टिक, क्योंकि आप तो आज तक लाए भी नहीं थे। फिर उसके बाद धनतेरस वाले दिन संगत जी गुरुजी ने मुझे बोला आज मैं तेरे लिए ना एक गिफ्ट भेज रहा हूँ। तो मैंने सोचा कैसे भेजेंगे गुरुजी गिफ्ट यार, कैसे आएगा मेरे पास। तो शाम को मैं क्या देखती हूँ कि मेरा बेटा ना मेरे लिए एक सूट लेके आया है। तो मैंने कहा जय गुरुजी, जय गुरुजी, गुरुजी ने मेरे लिए ना सूट ब्लेस करके भेजा, क्योंकि गुरुजी ने मेरे को सुबह बोला था कि आज मैं तेरे लिए ना गिफ्ट भेजूँगा। इसके साथ ही आ, मेरे को कई बारी मतलब बटरफ्लाई भी, बटरफ्लाई दर्शन भी गुरुजी ने करवाए हैं और मोर पंख के भी करवाए हैं। जब भी आ, कभी गुरुजी ने मेरे को मैसेज दिया कि आज मैं तेरे को ऐसे दर्शन दूंगा, तो मेरे को ऐसा ज़रूर होता है। और मेरे को चाय प्रसाद में ओम के दर्शन तो संगत जी बहुत बार होते हैं, बहुत बार होते हैं। और हमारी ना छत पे ना कबूतर बैठते हैं, तो आ, कई बारी क्या होता है कि मेरे पास मैसेज आता है आज मैं कबूतर के रूप में तेरे को दर्शन दूंगा। तो आ, हम तो ऐसे ही, आपको पता है ना, इंसान बड़े मतलब नादान से तो हम होते हैं, ऐसे पागल से। तो मैंने ना उसको बोला कबूतर को, मैंने कहा आप गुरुजी हो ना, आप गुरुजी हो ना, आप एक बार मेरे को देखो, एक बार मेरी तरफ तो देखो, तो तभी मुझे यकीन होगा। तो ना उस कबूतर ने ना मेरी तरफ एकदम से देखा। तो संगत जी मतलब मेरे को ना इतनी खुशी हो रही थी, इतनी खुशी हो रही थी। मैंने कहा कि यार ये तो गुरुजी हैं और गुरुजी ने मेरे को ना सुबह बोला भी था आज।
फिर कई बारी क्या होता है कि मैं जैसे घर से जाती हूँ ना तो मैं हमेशा ना गुरुजी को कहती हूँ, गुरुजी आप ना मेरे साथ ही चलो, जहाँ भी मैं जाती हूँ आप मेरे साथ चलो। तो कई मतलब रास्ते में जब भी ऐसा होता है तो मेरे को गाड़ियों पे फिर वही जय गुरु जी दिखता है या ऑलवेज़ ब्लेसिंग गुरु जी दिखता है, या फिर मेरे को जो भी मैं कैब लेती हूँ, ऑटो लेती हूँ ना, तो मुझे ना वो सात नंबर ही मिलता है मोस्टली, उसमें सेवन नंबर कहीं ना कहीं होता ही होता है। तो फिर मुझे पता लग जाता है कि हाँ मेरे साथ हैं गुरुजी। जो मेरा हाउस भी है ना संगत जी, उसका भी ना नंबर सेवन ही है, तो वो भी ब्लेस हाउस ही है। तभी मेरे दो हाउस तो सेल हो गए, बट ये वाला हाउस मेरे पास ही है अभी भी। शायद गुरुजी की ब्लेसिंग थी ये भी, तो उस टाइम तो मुझे ऐसा कुछ पता नहीं था, पर मुझे ऐसा लगता है कि गुरुजी की ही ब्लेसिंग थी, तभी ये हाउस नहीं बिक पाया। जय गुरुजी। मेरा, मेरे जो बेटा है ना संगत जी, उसकी ना जॉब लगी थी, तो जो जॉब में भी ना गुरुजी ने ही अपनी ब्लेसिंग दी थी, क्योंकि उसको पहले शुरू में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आ रही थी। कॉर्पोरेट जो कॉर्पोरेट में कई तरह की पॉलिटिक्स चलती हैं, सबको पता ही है संगत जी, वो सब चल रहा था। लेकिन उसने ना एक दिन मुझे बोला, मम्मा गुरुजी को बोलो ना कि मेरे को इतनी प्रॉब्लम आ रही है तो ये सब ठीक हो जाए ना, बहुत दिक्कत होती है ऑफिस में मुझे। तो मैंने गुरुजी से अरदास की, गुरुजी बच्चों को देखो ना आप कैसे क्या हो रहा है। तो गुरुजी ने ऐसा कर दिया कि अब मेरे बेटे को जॉब में वहाँ पे कोई भी दिक्कत नहीं होती है, और बल्कि इतने अच्छे से वहाँ पे वो बिज़नेस कर रहा है, बहुत अच्छा बिज़नेस दे रहा है वो, और बहुत खुश है वो इस वक्त अपने वहाँ पे एटमॉस्फेयर से भी, और कोई पॉलिटिक्स भी उसका कुछ नहीं कर पा रही है। और जय गुरु जी। और एक सत्संग और है छोटा सा जो मेरे हस्बैंड के साथ हुआ था। आ, एक दिन क्या हुआ कि एक ना उनकी अचानक से ही कोई मीटिंग आ गई ऑफिस में। अब वो मीटिंग ऐसी थी कि ऑल इंडिया टीम को बुलाया गया था और उन्होंने मेल चेक ही नहीं करी थी, तो उनको पता ही नहीं था कि आज मीटिंग है। फिर उनके बॉस का फ़ोन आया कि भाई मीटिंग है दो बजे, कहाँ हो तुम लोग? तो उन्होंने कहा मुझे तो पता ही नहीं है कि कोई मीटिंग है। अब वो उनको इतना डर लगा कि मैं तो यहीं पे ही हूँ अभी, अभी बारह बज रहा है और बारह नहीं बल्कि साढ़े बारह बज रहा है, और वहाँ तो जाने में भी क्योंकि वो थे नॉर्थ दिल्ली में और उनको जाना था साउथ दिल्ली, तो वहाँ तक जाने में भी करीबन करीबन एक डेढ़ घंटा तो लग ही जाता है। तो उन्होंने कहा मैं तो आज लेट हो जाऊँगा, मेरे तो बहुत दिक्कत हो जाएगी, मेरी वहाँ पे इंसल्ट हो जाएगी, क्योंकि पूरा ऑल इंडिया वहाँ पे सब इकट्ठे हो रहे हैं। तो मैंने उनको बोला, उन्होंने मेरे को फ़ोन करके बोला मेरे को बहुत टेंशन हो रही है। मैंने उनको कहा कि तुम ना जय गुरु जी बोलो और ना गुरु जी सब ठीक कर देंगे, देख लेना तुम। तो उन्होंने अपने मन में बोला होगा जय गुरु जी जय गुरु जी। तो क्या देखते हैं ना वो कि उनके पास ना एक मेल आई जिसमें टाइम दो बजे की, दो बजे की जगह ढाई बजे हो गया। जय गुरु जी। टाइम अपने आप चेंज करवा दिया संगत जी गुरु जी ने। उनको इतनी ज़्यादा टेंशन हो रही थी और वो एकदम फिर रिलैक्स हुए और वो भी उनको वहाँ जाकर पता नहीं चला, जब वो वहाँ पे बैठे उनको तब पता चला कि टाइम तो चेंज हो चुका है। फिर उन्होंने अपनी मेल देखी तो उसमें देखा कि हाँ ये मेल तो अभी बस दस मिनट पहले ही आई है, जिसमें टाइम दो की जगह ढाई कर दिया और वो उस टाइम तक ऑफिस में पहुँच चुके थे। तो जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी कि गुरु जी की महिमा तो ऐसी है कि मैं आपको बता नहीं सकती। बस अब जो जिस वजह से मेरा ये पूरा ब्लैक मैजिक तो संगत जी गुरु जी ने मेरा लगभग लगभग ख़त्म करवा ही दिया है, लेकिन अभी जिस उस वजह से जो सब मेरा नुकसान हो चुका है उसका अभी मैं कुछ नहीं बता सकती, क्योंकि अभी वो कुछ ठीक नहीं हुआ है। और मुझे पता है कि मेरे गुरुजी सब कुछ ठीक कर देंगे, सब कुछ ठीक कर देंगे, सब कुछ पहले से भी अच्छा कर देंगे, क्योंकि गुरुजी ने मेरे को मैसेज दिया है कि तू बिल्कुल भी चिंता मत कर, तुझे वो मिलेगा जो तूने कभी सोचा भी नहीं है। तो मुझे पता है कि मेरे मेरे गुरुजी मेरे सब कुछ है, ये मेरे सब कुछ है, मेरे माँ बाप, मेरे भाई बहन, मेरे रिश्तेदार, मेरा पूरा पूरा जिसे कहते हैं ना ब्रह्मांड, वो है मेरे गुरुजी। मेरे लिए सब कुछ है वो। और मुझे पता है कि वो मेरे बारे में अच्छा ही सोचेंगे, सब कुछ अच्छा ही सोचेंगे। और मेरी जो डोर है ना ज़िंदगी की, वो मेरे गुरुजी के ही हाथ में है। वो चाहे तो जैसा भी करें, मुझे कोई दिक्कत नहीं। वो मुझे चाहे सुखी रखें, वो चाहे मुझे दुखी रखें, वो चाहे मुझे जैसा भी रखें, जिस भी हाल में रखें, बस मुझे अपने चरणों में रखें। अब मेरा, मेरे सर पे उनका हाथ हमेशा हो। संगत जी, मैं बस यही प्रार्थना करती हूँ हमेशा कि मेरे गुरुजी मेरे साथ हमेशा रहें, मेरे गुरुजी, क्योंकि संगत जी आप भी कभी भी कुछ मांगो ना तो गुरुजी को मांगना, गुरुजी को मांगना हमेशा, क्योंकि हमें उन भौतिक वस्तुओं का कुछ नहीं करना, क्योंकि गुरुजी ना हमारे साथ यहाँ भी हैं और हम जब यहाँ नहीं रहेंगे ना तब भी हैं, क्योंकि उनका हाथ हमें पकड़ना, उनका कनेक्शन हमारे साथ, वो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। क्योंकि वो हर समय जब हम यहाँ पे फ़िज़िकल फॉर्म में हैं तब भी, अगर हम नहीं हैं इस दुनिया में तब भी वो हमेशा रहेगा साथ में। इसीलिए जो गुरुजी हैं ना, उनका हमेशा आप साथ मांगना, उनकी ब्लेसिंग्स मांगना, कोई उनसे भौतिक वस्तुएँ मत मांगना। इसी के साथ ही मैं आ, अपना जो सत्संग है उसको विराम देती हूँ। जब मेरा जो भी नुकसान हुआ है या जो भी गुरुजी ने मेरे को बोला है कि तेरा मैं सब कुछ बहुत अच्छा होगा, तू अपना, तेरा अच्छा समय आने वाला है, जब मेरा ऐसा कुछ हो जाएगा ना संगत जी, तो मैं अपना सत्संग फिर से शेयर करूँगी। और अगर मेरे से कुछ भी बोलने में गलती हो गई हो ना संगत जी, मेरे से, मेरे को प्लीज़ आप माफ़ कर देना। मेरा पहला सत्संग था और गुरुजी मेरे को आप प्लीज़ माफ़ कर देना। और एक बार मैं गुरुजी का जो मंत्र जाप है वो फिर बोलना चाहूँगी। ओम नमः शिवाय शिव जी सदा सहाय, ओम नमः शिवाय गुरु जी सदा सहाय, ओम नमः शिवाय शिव जी सदा सहाय, ओम नमः शिवाय गुरु जी सदा सहाय। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी।